राजधानी भोपाल में रवींद्र भवन में कवि सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें हास्य कवि अशोक चक्रधर शामिल हुए। बंसल न्यूज़ से एक बातचीत में कवि अशोक चक्रधर ने कहा कि हास्य तो बस बहाना है, हंसी के जरिए लोगों को फंसाना भी है। तो उन्होंने हास्य और व्यंग्य के जरिए बुराइयों पर निशाना भी साधा।
कभी शक की निगाहों से मत देखना, कभी शक की निगाहों से मत देखना, प्यार जब भी किया हद से ज्यादा किया, प्यार जब भी किया हद से ज्यादा किया।
खुदा ने मुझे ये गजल का दयार बख्शा है, मैं ये सल्तनत मोहब्बत के नाम करता हूँ।
Hindi साहित्यकार सहज और सरल व्यक्तित्व के धनी इस वक्त हमारे साथ हास्य कवि और व्यंग्यकार हैं, पद्मश्री से सम्मानित हैं अशोक चक्रधर जी, उन्हीं से बात करेंगे। सर, आपकी जो व्यंग है, कविताएं हैं जो आपकी, वो हमेशा हास्य होती हैं और उसी के साथ ही जो व्यंग का पुट भी उसमें होता है, तो इस तरीके से समायोजन जो है वो दोनों ही चीज़ों का मिक्स है उसमें, कैसे दोनों लोगों तक हंसाती भी हैं और संग संग गंभीरता का पुट भी एक तरह से उसमें लिए रहती हैं।
आपने मेरे परिचय में ठीक कहा कि सहज और सरल हैं, तो मेरे लिए सहज और सरल है कि जब मैं चाहता हूँ मैं हंसा देता हूँ और जब चाहता हूँ मैं उनको फंसा लेता हूँ और अपनी बात उनके मन में धंसा देता हूँ। तो व्यंग्य जब हंसाने के लिए हो तो अपना रास्ता बनाता है और बनाते बनाते वो उस मुकाम पे आ जाता है जहाँ उसे अपने लक्ष्य के लिए, अपने संवेदनात्मक उद्देश्य के लिए और अपने उस मर्म के लिए जो उसके व्यंग्य का धर्म है, वहाँ पहुँच जाता है।
आज के ज़माने में हंसाना बहुत कठिन है और आप वही काम कर रहे हैं, तो क्यों हंसना ज़रूरी है और क्यों वो खिलखिलाहट के साथ हंसना लोगों का ज़रूरी है ताकि लोग अपने मन की चिंताओं को, व्यथाओं को दूर ज़रूर करें?
देखिए, मुसीबत, कष्ट, गम, अवसाद, विपदा चाहे जितनी हो, मगर कुछ देर के लिए हर शख्स का हंसना ज़रूरी है। लेकिन अगर कहीं लोग आग लगा बैठे हों और लोग जल रहे हों तो उस आग में धंसना ज़रूरी है। लेकिन ज़रूरी है आपदा पर नियंत्रण कसना और ज़रूरी है काव्य की रचना। वो काव्य की रचना और धड़कते दिलों में मोहब्बत का बसना, ये सब कवि की नज़र में आता है। तो जब दिल धड़कते हैं और उसका कारण मोहब्बत होती है तो हम उन पलों का इंतज़ार करते हैं और चाहते हैं कि पूरे समाज में कोई ऐसा न हो जो मोहब्बत से विहीन रह जाए।
तो सर, एक सभी के लिए सिर्फ एक कविता, चार लाइनें।
अरे भाई, एक और एक दो होता है सामान्य नर नारियों के लिए, एक और एक तीन होता है व्यापारियों के लिए, एक और एक ग्यारह होता है सिद्धहस्तों के लिए, लेकिन एक और एक सिर्फ एक होता है इश्क परस्तों के लिए। तो हमारी तो इश्क परस्तों वाली टेक है कि हर सवाल का जवाब एक है। समाज हो या इकलौता कोई व्यक्ति हो जिसका मन मसाज हो, तो किसी भी प्रकार की शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, मनोवैज्ञानिक अड़चनों के बीच हम प्रसन्न रहें। समस्या एक मेरे सभ्य नगरों और ग्रामों की, सभी मानव सुखी, सुंदर व शोषण मुक्त कब होंगे? तो ऐसा हो जाए।
वीडियो जर्नलिस्ट अश्विनी सिंह के साथ रंजना दुबे, बंसल न्यूज़, भोपाल।